हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel pregnancy knowledge help में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में स्वप्न शास्त्र के अनुसार गर्भावस्था में सपने में सब्जियां दिखाई देने का क्या अर्थ होता है इसके बारे में जानेंगे। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको एकदम सही जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पर प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आपको प्रेगनेंसी से जुड़ी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यदि आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं, हम पूरी कोशिश करेंगे रिप्लाई देने की। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जब एक महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसके शरीर में कई तरह के हार्मोन्स के स्तर कम ज़्यादा होते रहते हैं। ऐसी स्थिति में शारीरिक बदलाव के साथ साथ उनके शारीरिक कार्य करने की क्षमता और नींद पर भी भारी बदलाव देखने को मिलता है। इन सभी बदलाव की वजह से एक गर्भवती महिला में भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक रूप से कुछ प्रभाव देखे जा सकते हैं। इसके अलावा दिन भर उनके साथ होने वाली बातों या घटनाओं के कारण भी उनके दिमाग में कई तरह की भावनाओं का विकास हो सकता है, जिसकी वजह से भी गर्भावस्था में सपने आ सकते हैं। वहीं यदि स्वप्न शास्त्र की माने तो हर सपने का कोई न कोई अर्थ ज़रूर होता है। अगर एक प्रेग्नेंट लेडी अपने सपने में सब्जियों को देखती है तो उनके मन में यह सवाल ज़रूर आता है, इसका मतलब क्या होता है। दोस्तों स्वप्न शास्त्र के अनुसार जब एक प्रेग्नेंट लेडी अपने सपने में हरी सब्जियों को देखती है तो यह सपना एक बहुत ही अच्छा सपना, शुभ सपना माना गया है। स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि कोई व्यक्ति अपने सपने में हरी सब्जी देखता है तो उसके आने वाले समय में उसे प्रसन्नता प्राप्त होती है। और अगर ये यही सपना कोई गर्भवती स्त्री देखती है तो दोस्तों उनके लिए भी यह सपना इसी बात की ओर इशारा करता है कि उनके आने वाले समय में उन्हें भी प्रसन्नता प्राप्त होगी। दोस्तों यह सपना स्त्री और पुरुष दोनों के लिए एक समान माना गया है। तो दोस्तों अब बात करते हैं, यदि एक प्रेग्नेंट लेडी अपने सपने में कद्दू को देखती है तो उसका क्या अर्थ होता है। दोस्तों यदि एक गर्भवती महिला अपने सपने में कद्दू को देखती है तो यह एक अच्छे और खुशहाल बच्चे के साथ साथ एक स्वस्थ बच्चे के जन्म का संकेत माना जाता है और साथ ही आने वाले समय में प्रसव अच्छा होगा और नवजात शिशु एकदम स्वस्थ और मजबूत होगा।
इस बात की ओर इशारा करता है। दोस्तों, यह सपना भी उनके लिए एक बहुत ही शुभ सपना माना गया है। अब बात करते हैं दोस्तों, यदि एक गर्भवती स्त्री अपने सपने में हरी लौकी को देखती है तो इसका क्या मतलब हो सकता है। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि एक प्रेग्नेंट महिला अपने सपने में एक लौकी को देखती है तो उसके आने वाले समय में सुंदर और सुशील पुत्र होने का संकेत माना जाता है। लेकिन यह सपना इस बात की ओर भी इशारा करता है कि आपने सब्जियों को किस तरह देखा है, खाते हुए देखा है या फिर काटते हुए देखा है, क्योंकि स्वप्न शास्त्र के अनुसार इन सब का भी एक अपना अलग अर्थ होता है। अगर आपने आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने किस तरह की सब्जियों को देखा है, तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.